अगर दोस्तों आप लोग मल्टीपल फॉर्म विंडोज एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। इस वीडियो में आप लोगों को बताया visual studio में आप लोग मल्टीपल फॉर्म विंडोज एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। यानी कि दोस्तों अगर आप लोगों ने पिछले दो वीडियो को देखा विंडोज सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से रिलेटेड, पहले वीडियो मैंने बताया था दोस्तों आप लोग visual studio को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरे वीडियो मैंने बताया कि दोस्तों आप लोग visual studio में आप लोग पहला विंडोज एप्लीकेशन .NET framework पर कैसे बना सकते हैं। आज के इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों हम लोग मल्टीपल फॉर्म विंडोज एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं visual studio 2022 को ओपन मैं कर लिया हूँ। अगर आप लोग कोई दूसरा वर्जन यूज कर रहे हैं तो वो भी आप लोग यूज कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से भी आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर अगर पहले कोई किए होंगे तो वहाँ पे आ जाएगा। अगर दोस्तों आप लोगों ने यहाँ से करना चाहते हैं तो यहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ से भी दोस्तों वही सेम चीज़ है। यहाँ पे मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये और ये सेम है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा। Windows form app .NET framework user interface वाला आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद एप्लीकेशन का नाम दे देंगे, जैसे यहाँ पे दे देते हैं मल्टीपल फॉर्म ऐप, इस तरीके से दे देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्रिएट बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो हमारा प्रोजेक्ट अच्छी तरीके से बिल्ड हो चुका है। तो इसको हम लोग यहाँ से पहले हटा देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसको थोड़ा इस तरीके से छोटा कर देते हैं। आप लोग देखेंगे कुछ इस तरीके से दोस्तों हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पे आ चुका है। तो दोस्तों हम लोगों को करना क्या है, पहले जो ये जो फॉर्म 1 है आप लोग देखेंगे, यहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं फॉर्म 1 है और इसका डिजाइनिंग वगैरह वाला फाइल यहाँ पे है। और इसमें हम लोग दोस्तों यहाँ पे एक बटन बनाएंगे। अगर दोस्तों इस बटन पे हम लोग क्लिक करते हैं तो दूसरा फॉर्म ओपन हो जाना चाहिए। ये दोस्तों हमारा आज का प्रोजेक्ट है। तो यहाँ पे दोस्तों दूसरा फॉर्म बनाते हैं कैसे, पहले ये देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे अपना जो सॉल्यूशन एक्सप्लोरर है इस पे आएंगे, अपने प्रोजेक्ट पे आएंगे। यहाँ पे दोस्तों हम लोग राइट क्लिक करेंगे। यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों ऐड पे क्लिक करेंगे, फॉर्म विंडोज यहाँ पे क्लिक करेंगे, फॉर्म विंडोज फॉर्म इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बहुत सारा टेम्पलेट आ जाएगा जो कि दोस्तों हम लोगों ने वहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फॉर्म विंडोज फॉर्म सी साहब वाला लिखा हुआ, इसको हम लोग करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग जो नाम है इसका रहने दें या आप लोग चेंज भी कर सकते हैं। तो ऐड पे क्लिक करें तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे फॉर्म 1 यहाँ पे एक आ गया और फॉर्म 2.cs यहाँ पे आ गया। मतलब हमारे प्रोजेक्ट में दो फॉर्म हो गया। यहाँ पे आप लोग देखें फॉर्म 1 और फॉर्म 2। अगर आप लोग चाहें तीसरा भी बनाना तो उसी तरीके से बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। उसके बाद दोस्तों हम लोग पहले फॉर्म 1 पे आते हैं, थोड़ा कुछ इसका प्रॉपर्टीज वगैरह यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे आएंगे दोस्तों, पहले यहाँ पे विंडोज स्टेट पे आएंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे मैक्सिमाइज पे क्लिक कर देंगे तो ये दोस्तों अगर हमारा यहाँ पे अभी मैं आप लोगों को रन करके दिखाता हूँ, यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दोस्तों ये हमारा फॉर्म है जो कि यहाँ पे आप लोग इस तरीके से फुल स्क्रीन यहाँ पे ले लिया है। तो इसी तरीके से दोस्तों इसको भी हम लोग कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों हम लोग यहाँ पे इसका ये भी आप लोग इसी तरीके से दोस्तों हम लोग इसको फुल और छोटा भी कर सकते हैं। तो ये दोस्तों हमारा फॉर्म 1 है, इसको हम लोग फुल स्क्रीन में खोलेंगे। यहाँ पे एक बटन बनाएंगे, इस पर क्लिक करता है तो उसको हम लोग छोटा फॉर्म छोटा डायलॉग बॉक्स जैसे खोलेंगे तो दोस्तों आप लोगों को आसानी से समझ में आएगा। तो चलिए इसको कट करते हैं, यहाँ से चलते हैं अपने मेन टॉपिक पे। यहाँ पे आते हैं दोस्तों, कुछ इसका हम लोग चेंज कर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखेंगे यहाँ पे टूल बॉक्स है, थोड़ा थोड़ा सारा चीज़ सीखते जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को। यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक लेबल दिखेगा, इसको आप लोग यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करें। यहाँ से इसको आप लोग अगर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे इसका टेस्ट आ गया। यहाँ से आप लोग इसमें चाहे तो कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ this is form 1, this is form 1। तो जैसे मैं यहाँ पे लिखेंगा this is form 1, ये यहाँ पे आ चुका है। इसका आप लोग साइज भी यहाँ से इधर उधर कर सकते हैं, मैं यहाँ पे रहने देता हूँ। और दोस्तों इसको मैं आप लोगों को यहाँ पे इसका कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। जैसे फॉन्ट है, फॉन्ट का साइज आप लोग यहाँ से बदल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो फॉन्ट आ गया, बोल्ड हो गया, और इसका साइज मैं 72 24 रख देता हूँ इस तरीके से, और इसको मैं सेंट्रल में कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप लोग बहुत सारा चीज़ आप लोग यहाँ पे आसानी से ये इसी में कर सकते हैं। यहाँ पे कलर ब्लैक है, इसको भी हम लोग चेंज कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए ये ब्लू कलर ले लेते हैं तो यही ब्लू हो गया। इस तरीके से दोस्तों हम लोग यहाँ पे डिजाइनिंग करेंगे। डिजाइनिंग के बारे में और भी ज़्यादा ट्यूटोरियल देखेंगे, ये तो शुरुआत है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे एक बटन बनाते हैं। बटन को यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, बनाने का भी इसमें ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करिए, आपका काम हो जाएगा। बटन का यहाँ पे टेक्स्ट चेंज करेंगे, किधर गया, यहाँ पे बटन है, इसका बटन लिखा हुआ तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिख देंगे दोस्तों, क्लिक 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 लिख देते हैं, बस हो गया। यहाँ पे नेम चेंज हुआ है सिर्फ दोस्तों, हम लोगों को टेस्ट भी यहाँ पे टेस्ट में आप लोग चेंज करेंगे क्लिक, और यहाँ पे हम लोग इसका जो नेम है यहाँ पे इसको हम लोग छोटे ही कर देते हैं, तो आसानी से समझ में आएगा। यहाँ पे आप लोग देखेंगे क्लिक हो गया। अब दोस्तों हम लोग इस फॉर्म को ओपन कैसे करेंगे, ये थोड़ा लॉजिक है, इसमें आप लोग समझिएगा, ज़्यादा कुछ तो लॉजिक नहीं है, आप लोग आसानी से कर सकते हैं। इस बटन पे आप लोग आइए और इसमें डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करने से होगा क्या, एक इवेंट जनरेट हो जाएगा, जिसमें दोस्तों हम लोग अगर इस पर कोई यूजर क्लिक करता है तो क्या होगा, ये कोड आप लोग यहाँ पे कीजिएगा। देखिए यहाँ पे दोस्तों क्लिक क्लिक आ गया, क्लिक जो हमारा बटन का नाम है और क्लिक इवेंट जनरेट हुआ है। अगर दोस्तों इस बटन पे कोई क्लिक करता है, यहाँ पे हम लोग वो कोडिंग करेंगे जो कि दोस्तों होना चाहिए। तो क्या कोडिंग करेंगे, चलिए वो अब देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग करेंगे क्या, अगर इस बटन पे कोई क्लिक करे, किस बटन पे, फॉर्म 1 वाला बटन पे क्लिक करे तो फॉर्म 2 ओपन हो जाए। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे क्लिक तो कर दिया है तो आप फॉर्म 2 को ओपन करना है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिखेंगे फॉर्म 2। यहाँ पे आप लोग देखेंगे सजेशन आएगा आप लोगों को, और इसका हम लोग ऑब्जेक्ट बनाएंगे। ऑब्जेक्ट इसलिए बनाएंगे क्योंकि दोस्तों ये क्लास है, फॉर्म 2 एक बटन दोस्तों एक क्लास है। फॉर्म 2 इसका नाम रख देते हैं। यहाँ पे आप लोगों को सजेशन मिलेगा। इस तरीके से आप लोग टैब बटन प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे लिख देगा। उसके बाद दोस्तों आप लोग नीचे क्लिक करें। आप दोस्तों जब हम लोगों ने ऑब्जेक्ट बना ही लिया है, यहाँ पे आप लोग देखें दोस्तों ऑटो सजेस्ट कर रहा है कि आप लोग यही करने वाले हैं। ये होता है दोस्तों visual studio, मतलब आप लोगों को कुछ लिखना नहीं है, सिर्फ दोस्तों आप लोग टैब बटन के लिए प्रेस कीजिए, यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देखेंगे एक शो डायलॉग लिख दिया है visual studio ने। यहाँ पे आप लोग शो भी लिखेंगे तो भी आप लोगों का काम हो जाएगा। मैं दोनों करके आप लोगों को दिखाता हूँ। पहले शो डायलॉग लिखा हुआ है तो इसको हम लोग फॉर्म 2 यहाँ आप लोगों ने समझ लिया होगा। अगर दोस्तों बटन पे कोई क्लिक करता है, इस बटन पे अगर कोई क्लिक करता है तो दोस्तों यहाँ पे ये इवेंट किधर गया, अगर दोस्तों इस पर कोई क्लिक करता है यहाँ पे ये इवेंट जनरेट होगा, फॉर्म 2 का ऑब्जेक्ट बनेगा। ऑब्जेक्ट बनने के बाद दोस्तों वो शो हो जाएगा। तो दोस्तों हम लोग इसको पहले रन कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दोस्तों हमारा तो रन हो चुका है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप लोग देखें हमारा फॉर्म 2 ओपन हो चुका है, लेकिन आप लोगों को कहीं समझ में नहीं आ रहा होगा। तो चलिए दोस्तों थोड़ा और कस्टमाइज करते हैं, इसको भी यहाँ से हटाते हैं और चलते हैं दोस्तों फॉर्म 2 के डिजाइन में। डिजाइन में आने के बाद दोस्तों पहले इसको हम लोग सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे नॉर्मल लिखा हुआ है, इसको हम लोग कर देते हैं यहाँ पे सेंट्रल स्क्रीन कर देते हैं। तो दोस्तों ये सेंटर में आएगा। अब दोस्तों हम लोग इसको रन करेंगे तो ये सेंटर में होगा। चलिए दोस्तों हम लोग फॉर्म 1 डिजाइन में चलते हैं और इसको हम लोग यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और यहाँ पे फॉर्म 2 में आएंगे और यहाँ पे आप दोस्तों कंट्रोल बी से पेस्ट कर देंगे तो वो वहीं उसी जगह पे पेस्ट हो जाएगा। तो चलिए इसको ऊपर करते हैं थोड़ा, और फॉर्म 2 लिखा हुआ है इसके जगह हम लोग फॉर्म 1 लिखा हुआ है इसके जगह हम लोग फॉर्म 2 कर देंगे। तो दोस्तों आप लोगों को आसानी से समझ में आएगा। आप लोग चाहे तो ये लोगो वगैरह भी यहाँ से आप लोग चेंज कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैं आप लोगों को जल्दी बताऊंगा। चलिए दोस्तों इसको आप रन करते हैं।
यहाँ पे आप लोग देखेंगे दोस्तों हमारा फॉर्म 1 ओपन है। अब मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे सेंटर में ये फॉर्म 2 ओपन हो गया। अगर आप लोग इसको काट दें फिर से क्लिक करें तो भी दोस्तों आप लोगों के सामने कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसी तरीके से दोस्तों ये जो मैं आप लोगों को आज बताया हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो दोस्तों उसमें आप लोगों को ज़रूर ये तरीके आप लोगों को यूज करना होगा। तो चलिए इसको काटते हैं और अब दोस्तों हम लोग इसके यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे दोस्तों हम लोग शो डायलॉग लिखा हुआ है, इसको हम लोग सिर्फ शो ही रहने देते हैं, देखते हैं काम करता है कि नहीं। यहाँ से शो कर दिए और दोस्तों हम लोग यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे रन फिर से हो जाएगा। यहाँ पे आगे क्लिक करेंगे तो अभी देखें दोस्तों शो लिखे हैं फिर भी ये काम कर रहा है। इसको कट करते हैं और इसको भी कट कर देते हैं। और दोस्तों इसी तरीके से ये सिर्फ 2 लाइन का कोड लिख के आप लोग इतना सारा काम कर सकते हैं, मल्टीपल फॉर्म को हैंडल कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि दोस्तों यहाँ पर भी एक बटन हो, इसको क्लिक करें तो कोई तीसरा फॉर्म ओपन हो जाए, या इस पर कोई क्लिक करे तो ये दोस्तों ये हमारा पहला जो फॉर्म है ये कट हो जाए, तो ये भी दोस्तों आप लोग बना सकते हैं, बहुत ही आसानी है। मैं इस वीडियो में अभी आप लोगों को नहीं बताने वाला हूँ, आप लोग बना के रखिएगा।
तो उम्मीद है कि दोस्तों आप लोगों की ये वीडियो पसंद आएगा। अगर दोस्तों आप लोग इसी तरीके का वीडियो देखना चाहते हैं visual studio में सब विंडोज सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से रिलेटेड, तो दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।